नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Exam Learner में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग विकास की अवस्थाओं के अगले भाग किशोरावस्था को पढ़ेंगे। यहाँ से परीक्षा में दो से तीन प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं, तो इसको हम लोग अच्छे से देखेंगे और जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न अभी तक परीक्षा में आए हैं उनको भी इसमें शामिल किया गया है। तो चलिए देखते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल Exam Learner को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखते हैं किशोरावस्था बारह वर्ष से अट्ठारह वर्ष तक की आयु होती है, तो यह होती है किशोरावस्था। पूर्व किशोरावस्था बारह से पंद्रह वर्ष तक की आयु को कहा जाता है और उत्तर किशोर उत्तर किशोरावस्था पंद्रह से अट्ठारह वर्ष तक की आयु को कहा जाता है। किशोरावस्था बड़े दबाव, तनाव, तूफान तथा संघर्ष की अवस्था है। यह किसने कहा है? तो यह स्टेनले हॉल ने कहा है। अत्यंत द्रुत एवं तीव्र विकास का काल है, तो यह है पूर्व किशोरावस्था, जो बारह से पंद्रह वर्ष तक की आयु होती है। किशोरावस्था में संवेग प्रायः होते हैं, तो यह होते हैं अधिक उग्र। किशोरावस्था में शिक्षा का क्या स्वरूप होना चाहिए? तो यह होना चाहिए जीविकोपार्जन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए शिक्षा। किशोर ही वर्तमान की शक्ति और भावी आशा को प्रस्तुत करता है। यह कथन किसका है? तो यह कथन है क्रो एंड क्रो का। अगला है, इस बात पर कोई मतभेद नहीं हो सकता है कि किशोरावस्था जीवन का सबसे कठिन काल है। यह कथन किसका है? तो यह है किलपैट्रिक का। अगला है, किशोरावस्था को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं एडोलेसेंस। बालक का शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास किस अवस्था में पूर्णता को प्राप्त होता है? तो यह होता है किशोरावस्था में। संवेगात्मक विकास में किस अवस्था में तीव्र परिवर्तन होता है? तो यह भी होता है किशोरावस्था में। सामाजिक व्यवस्था में परिपक्वता किस काल में आती है? तो यह आती है किशोरावस्था में। अब आगे हम लोग देखते हैं किशोरावस्था कठिन काल के रूप में। तो देख लेते हैं समायोजन में असमर्थता के रूप में, संवेगात्मक अपरिपक्वता के रूप में, यौन आकर्षण एवं कामुकता, निषेधात्मक व्यवहार, अध्ययन में अरुचि, बहिर्गामी प्रवृत्ति, मूल्य आदर्शों में संघर्ष, पेंडुलम जैसी अवस्था की अनुभूति, उदासीनता, दिवा स्वप्न, स्वच्छंदता, नियंत्रण अनुशासन से मुक्ति। ये सभी किशोरावस्था जो कि एक कठिन काल के रूप में बोला जाता है, उन सब उसमें यह सभी देखने को मिलता है। आगे देखते हैं किशोरावस्था की विशेषताओं की सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द है, तो यह है परिवर्तन। किशोरावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता है पूर्ण संवेगात्मक विकास के कारण अस्थायित्व एवं समायोजन का अभाव। एडोलेसेंस किसकी रचना है? तो यह है जी एस हॉल की। किशोर में जो शारीरिक, मानसिक और संवेगात्मक परिवर्तन होते हैं वे अकस्मात होते हैं। यह किसका कथन है? तो यह भी है जी एस हॉल की। धार्मिक एवं नैतिक शिक्षा दी जानी चाहिए, यह किशोरावस्था में। स्टेनले हॉल कहाँ के मनोवैज्ञानिक थे? तो यह थे अमेरिका के। स्टेनले हॉल ने किशोरावस्था को चार शब्द यानी कि तत्व के रूप में परिभाषित किया है। वह कौन कौन से हैं? संघर्ष, तनाव, तूफान एवं विरोध की अवस्था।
अगला, किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता नहीं है तो यह संचय की प्रवृत्ति। किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता है तो वह संवेगों का आधिक्य, कल्पना की बाहुलता एवं मानसिक विकास। अब देखते हैं संवेग शब्द का शाब्दिक अर्थ है तो यह है उत्तेजना या भाव में उथल पुथल। किस अवस्था में आवेगों की तीव्रता की स्थिति उत्पन्न होती है तो यह होती है किशोरावस्था में। किशोरावस्था में बालक रुचि लेने लगता है तो विषम लिंगी में। बालक वास्तविक जगत में आ जाता है तो यह किशोरावस्था के बाद। संवेदनशीलता, अवलोकन, प्रत्ययीकरण, स्मृति, ध्यान, कल्पना, चिंतन, बुद्धि, तर्क आदि में वृद्धि होना है तो यह है मानसिक विकास। पाठ्यक्रम का अर्थ है दौड़ का वह पथ जिस पर दौड़कर बालक अपने व्यक्तित्व का विकास करता है। पाठ्यक्रम शिक्षक के हाथों में एक साधन है जिससे वह अपने छात्र को अपने कक्षा कला में अपने शैक्षिक लक्ष्यों के अनुसार ढालता है। तो यह कथन कनिंघम महोदय के अनुसार दिया गया था। किशोरावस्था बाल्यकाल और प्रौढ़ावस्था के बीच की कैसी अवस्था है? तो यह है अस्थिरता की अवस्था। बालक अपने व्यवहार की सामाजिक स्वीकृति चाहता है तो यह किशोरावस्था में। बालकों के सर्वांगीण विकास का दायित्व है तो यह शिक्षक एवं बालक दोनों पर। अंधे बालक होते हैं जिसकी दृष्टि एक्यूटी तो 20 से 200 होती है। सामान्य बालक संवेगात्मक रूप से होता है तो यह होता है संतुलित। अब देखते हैं किशोरावस्था से संबंधित मनोवैज्ञानिकों के कुछ विचार। तो वैलेंटाइन के शब्दों में देख लेते हैं, घनिष्ठ और व्यक्तिगत मित्रता उत्तर किशोरावस्था की विशेषताएं हैं। क्रो एवं क्रो के शब्दों में किशोर ही वर्तमान की शक्ति और भावी आशा को प्रस्तुत करता है। अगला है ब्लेयर जोन्स तथा सिम्पसन के अनुसार किशोरावस्था प्रत्येक व्यक्ति के जीवन का वह काल है जो बाल्यावस्था के अंत में प्रारंभ होता है और प्रौढ़ावस्था के आरंभ में समाप्त होता है। अगला है स्टेनले हॉल का, किशोरावस्था एक नया जन्म है क्योंकि इसी में उच्चतर और श्रेष्ठतर मानव विशेषताओं के दर्शन होते हैं। बी एफ स्किनर के शब्दों में तो यह है किशोर का किशोर का निर्णय करने का कोई अनुभव नहीं होता है। अगला है वैलेंटाइन के शब्दों में किशोरावस्था अपराध प्रवृत्ति के विकास का नाजुक समय है। कोल्सनिक का मत है कि किशोरावस्था प्रौढ़ों को अपने मार्ग में बाधा समझता है जो उसे अपनी स्वतंत्रता का लक्ष्य प्राप्त करने से रोकते हैं। विंग एवं हंट का मत है कि किशोरावस्था की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द है तो वह कौन सा है? वह परिवर्तन है। बी एन झा के अनुसार जहाँ तक बुद्धि के विकास का संबंध है यह किशोरावस्था के अंतर्गत अपनी उच्चतम सीमा पर पहुँच जाता है। तो यह कुछ स्टेटमेंट थे जो कभी-कभी परीक्षा में पूछ लिया जाए तो एक बार इसको देख लेना जरूरी है। अगला देखते हैं, किशोर अत्यधिक कल्पनाशील होते हैं।
यह कुछ महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी पॉइंट हैं, तो इसको भी देख लेते हैं। कल्पना की प्रबलता के कारण इस उग इस उम्र में दिवा स्वप्न देखने की प्रवृत्ति होती है। यह किशोरावस्था की बात हो रही है। लड़कियों में दिवा स्वप्न अधिक होता है। प्रत्ययों के आधार पर अमूर्त चिंतन की क्षमता का विकास, रचनात्मक कल्पना की क्षमता का विकास। अठारह वर्ष की आयु का औसत बालक इसी आयु की औसत बालिका से लगभग दस सेंटीमीटर अधिक लंबा होता है। किशोरावस्था पर सर्वाधिक अध्ययन जीएस हॉल ने किया। जीएस हॉल अमेरिका के मनोवैज्ञानिक थे। पत्र पत्रिका पढ़ना, मनोरंजन करना किशोर का गुण है। किशोरावस्था में धड़कन नियमित हो जाता है। किशोरावस्था में किशोर और किशोरियां नैतिक और अनैतिक बातों पर चिंतन करने लगते हैं, अर्थात अपने जीवन का दर्शन का निर्माण करते हैं। किशोर बहुधा आदर्शवादी होते हैं एवं किशोर में लिंग संबंधी संतोषप्रद कार्य करने की आकांक्षा होती है। किशोर वयस्क व्यवहार की अनेक विधियों को सीखने का प्रयत्न करता है। तो यह था किशोरावस्था से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, जहां से परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। इसका ऑब्जेक्टिव वीडियो हमारे चैनल पर संपूर्ण mnovigyan के नाम से पड़ा हुआ है, तो उसको भी एक बार जरूर जाकर देख लें। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।